हरिओम प्रिय दर्शकों, यदि आपकी मेष राशि है या मेष लग्न है तो इस वीडियो को पूरे ध्यान से देखिएगा, समझिएगा, क्योंकि जैसे कि आपने थंबनेल में पढ़ा, वो तारीख जो कि बेहद खास होगी, माता लक्ष्मी और भगवान नारायण की कृपा आपके ऊपर होने वाली है। माता लक्ष्मी आपके घर आने वाली हैं, आपको आशीर्वाद देने वाली हैं, जिससे आपके जीवन में यदि धन को लेकर समस्याएं थी तो अब वो दूर होने वाली हैं और भी बहुत कुछ प्राप्त होने वाला है। वो कौन सी तारीख है जो कि बेहद खास है आपके जीवन में और बहुत कुछ इस तारीख से आपके जीवन में बदलने वाला है, ये हम जानने वाले हैं। जनवरी के महीने में एक बड़ा ही दिव्य राजयोग बनने जा रहा है जो कि आपके जीवन में बहुत कुछ बदल देगा और भगवान नारायण और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको प्राप्त होने वाला है। तो आइए हम समझेंगे इसमें वो कौन सा राजयोग है, कब से बनेगा, कब तक रहेगा और क्या रिजल्ट आपको देने वाला है। प्रिय दर्शकों, पूरी जानकारी के लिए पूरा वीडियो देखिएगा और पूरे ध्यान से देखिएगा। प्रिय दर्शकों, बात किया जाए कि ये कौन सा ऐसा दिव्य राजयोग है जिसके लिए अलग से वीडियो बनाना पड़ा, आइए समझते हैं। वो योग है लक्ष्मी नारायण योग, जो कि बहुत जल्द अर्थात 18 जनवरी से ये बनने वाला है और 1 फरवरी तक ये राजयोग रहेगा। तो इसके बीच में 18 जनवरी से 1 फरवरी के बीच में ये क्या रिजल्ट देगा, आपको ये समझते हैं। ये क्योंकि बुध आपको पता है कि 7 जनवरी को ही राशि परिवर्तन कर चुके हैं और धनु राशि में गोचर कर रहे हैं, और शुक्र 18 जनवरी को राशि परिवर्तन करेंगे और धनु राशि में गोचर करना प्रारंभ कर देंगे। इससे लक्ष्मी नारायण योग का निर्माण हो जाएगा। इसके अलावा और भी कई राजयोग बन रहे हैं जिसकी जानकारी हमने पहले सीरीज जो इसके पहले चल रही थी उसकी वीडियो आप देख सकते हैं यदि आपने नहीं देखा है। पूरे जनवरी के महीने में नवग्रह क्या रिजल्ट देंगे उसमें हमने चर्चा की है। तो प्रिय दर्शकों, ये योग बनने जा रहा है 18 जनवरी से और बुध जो है आपके जीवन में बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि आपके तृतीय भाव और षष्ठम भाव के अधिपति होते हैं और शुक्र आपके द्वितीय भाव और सप्तम भाव के अधिपति होते हैं और ये आपके भाग्य भाव में बनने जा रहा है राजयोग, इसलिए बेहद महत्वपूर्ण है। तो मेष राशि के जितने भी जातक हैं, आपकी चाहे मेष राशि हो या लग्न हो, आपको राशि और लग्न ना पता हो तो आप अपने नाम राशि के हिसाब से भी इसे देख सकते हैं। और ये Rashifal आपके चंद्र राशि के आधार पे है।
आइए समझते क्या रिजल्ट देंगे। तो यदि आपके जीवन में अभी तक धन को लेके समस्याएं थी, धन आने के मार्ग बहुत प्रयत्न करने के बाद भी नहीं मिल रहे थे, बहुत ज़्यादा आप मेहनत कर रहे थे फिर भी उतनी इनकम नहीं हो पा रही थी जितनी आप चाहते थे, जितनी आप मेहनत करते थे, क्योंकि ये लक्ष्मी नारायण योग नाम से ही आप समझ पा रहे होंगे लक्ष्मी, क्योंकि शुक्र को लक्ष्मी का स्वरूप माना गया है ज्योतिष में और विष्णु का स्वरूप बुध को माना गया है। तो आपके जीवन में यदि धन को लेकर समस्याएं थी, अब ये दूर होने वाली हैं 18 जनवरी से लेके 1 फरवरी के बीच में। और यदि घर परिवार में समस्याएं थी धन को लेके, वो भी अब दूर होने वाली हैं। साथ में घर परिवार में खुशी का माहौल अब बनने वाला है। और पैतृक संपत्ति से संबंधित कोई भी काम यदि आपका रुका हुआ था वो भी अब दूर होने वाला है। साथ में देखा जाए तो आपके अंदर बहुत ज़्यादा जोश आने वाला है, जिससे आप अपने कामों को बड़ी शीघ्रता के साथ कर सकेंगे और सफलताएं प्राप्त कर सकेंगे। और उन लोगों के लिए ये राजयोग बहुत महत्वपूर्ण है जिन लोगों के जीवन में कर्ज की स्थिति बनी हुई थी। यदि आपके पास बहुत ज़्यादा कर्ज हो गया था, आप लोन लिए हैं, उसको चुकता चुकता करने के लिए आप सोच रहे थे कुछ पैसे का जुगाड़ हो जाए तो हम जल्दी से ख़त्म कर दें, तो कहा जाए कि यदि लोन कर्ज की स्थिति बनी हुई थी आपके जीवन में, तो अब ये दूर होने वाली है। ये समय होगा 18 जनवरी से 1 फरवरी के बीच का। इस समय आप प्रयत्न कर सकते हैं जिससे आपको धन के मार्ग मिलेंगे और कर्ज से मुक्ति आपको मिल सकती है। साथ में देखा जाए तो ये व्यापारियों के लिए बेहद महत्वपूर्ण है, क्योंकि अब देखा जाए तो एक कोई नौकरी करने वाला जिसकी एक सैलरी फिक्स है तो उसके जीवन में बदलाव तो होंगे, परंतु बहुत ज़्यादा नहीं देखा जाएगा, उतना ज़्यादा नहीं जितना व्यापारियों के ऊपर ये चीज़ घटित होती है। होती सबके ऊपर है, परंतु व्यापारियों के ऊपर इसका बहुत ज़्यादा प्रभाव होता है, क्योंकि यदि आपका व्यापार है, कुछ ऐसा काम है जिसमें इनकम आपकी आगे पीछे होती रहती है, तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा चांस बन जाते हैं कि आपको धन वृद्धि देखने को अचानक मिलती है। क्योंकि आप देखते होंगे कि किसी का व्यापार बहुत स्लो चल रहा था, उसमें कोई ग्रोथ नहीं दिख रही थी, अचानक बहुत आगे बढ़ गया। वो यही दिव्य राजयोग होते हैं जो कि अब देखा जाए कि कोई व्यक्ति है जो अपने धंधे को लेके, अपने व्यापार को लेके बहुत चिंतित है, नहीं चल रहा, परंतु यदि इस समय प्रयत्न किया जाए तो पूरी पूरी संभावना देखने को मिलेगी कि हाँ व्यापार वृद्धि हो सकती है। अब कहेंगे कि यदि हम जॉब कर रहे हैं तो फिर तो हमको रिजल्ट नहीं मिलेगा। नहीं, आपको भी मिलेगा, परंतु यहाँ कैसे मिलेगा? आप अपने सैलरी इंक्रीमेंट के लिए, बढ़ाने के लिए अपने बॉस से बात कर सकते हैं, तो आपकी भी सैलरी बढ़ने की स्थिति बन सकती है। साथ में आपके मान सम्मान में वृद्धि होने वाली है। आपके जीवन में यदि कहीं न कहीं विपरीत का सहयोग नहीं मिल रहा था तो विपरीत का सहयोग भी मिलेगा। दाम्पत्य जीवन बहुत खुशहाल होने वाला है। और आपके देखा जाए तो यदि ऐसे कोई काम थे जहां पर वाणी का प्रयोग करके वो काम को किया जा सके तो वाणी से संबंधित कोई भी काम हो उसे कर सकते हैं। और इसका फायदा ये जो राजयोग है विद्यार्थियों को भी मिलने वाला है। यदि आप विद्यार्थी हैं और इस समय आपके कोई एग्जाम है या कुछ ऐसा काम है जहां पर आप वाणी के वजह से, जैसे बहुत लोगों की एग्जाम होते हैं जहां पर बोलना पड़ता है, यदि इस समय हुए तो बहुत अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा, सफलताएं आपको मिलने वाली हैं। तो आपके जीवन में सुख शांति अब होने वाली है और खासकर धन की समस्या यदि थी वो दूर होने वाली है और मान सम्मान में वृद्धि होने वाली है। तो प्रिय दर्शकों, ये बहुत महत्वपूर्ण राजयोग है, इसका आपको फायदा उठाना चाहिए और हर एक व्यक्ति तक इस वीडियो को पहुंचाइए, क्योंकि ये बहुत तो बड़ा समय नहीं, छोटा ही समय कहा जाएगा, परंतु इस समय यदि प्रयत्न करते हैं तो धन लाभ जरूर होता हुआ दिखाई देगा। और कमेंट में जय मां लक्ष्मी और हरि ओम लिखना है, अर्थात माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु की जयकारा लगाना है। आपको लिखने के साथ बोलना भी है, जितना ज़्यादा बोल सकें। और मैं एक उपाय भी आपको बता देता हूं, जिसे करेंगे तो और भी ज़्यादा आपको इसका प्रभाव मिल सकता है। वो उपाय है भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की आराधना, जिसमें विशेष रूप से आप लक्ष्मी कमल का हवन कर सकते हैं श्री सूक्तम के साथ में, तो इससे और भी ज़्यादा प्रभाव आपको मिलने वाला है। और मैं लास्ट में वो बात बता दूं जो मैं हमेशा बताया करता हूं कि अब जैसे बुध और शुक्र ये लक्ष्मी नारायण योग बना रहे हैं, तो आपकी जन्म कुंडली में ये कहाँ पर बैठे हुए हैं, किस भाव में, किस राशि में बैठे हुए हैं और साथ में इनकी क्या स्थिति है, ये अंश बल से, षट बल से मजबूत हैं या कमज़ोर हैं, ये सब देखना। और इस समय जो दशा है वो किसकी दशा है ये भी देखना, क्योंकि यदि ये मजबूत है आपकी जन्म कुंडली में, अच्छी स्थिति में है, तो फिर ये रिजल्ट पूरी तरह आपको मिलने वाले हैं। परंतु ये कमज़ोर हैं तो संभव ये रिजल्ट ना मिले या तो बहुत कम मात्रा में मिले।
तो ज़रूर चेक कर लें, क्योंकि फिर ऐसा होता है कि बहुत लोग अब कहते हैं कि हमने ये वीडियो देखा और आपने बताया कि ऐसे बहुत सारे लाभ होने वाले हैं, परंतु हमको लाभ नहीं हुआ। उसका कारण यही होता है कि ये जो ग्रह राजयोग बनाने जा रहे हैं ये कमज़ोर होते हैं, पीड़ित होते हैं, या कोई अकारक ग्रह की महादशा, अंतर्दशा आदि चलती होती है, जिसकी वजह से ये रिजल्ट आपको पूरी तरह नहीं मिल पाते हैं। तो ज़रूर चेक करें, या तो आप अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण करवा सकते हैं और जान सकते हैं कि आपको कर्ज से मुक्ति मिलेगी, नहीं मिलेगी, धन लाभ होगा या नहीं होगा। तो वीडियो को हर व्यक्ति तक जरूर पहुंचाएं और खासकर उन लोगों तक जिनको धन को लेके चिंताएं हैं, जो धन को लेके बहुत ज़्यादा पीड़ित हैं और आज के समय में किसको ज़रूरत नहीं है, तो हर व्यक्ति तक ये वीडियो जरूर पहुंचाएं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।